Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ हमारी शादी की वीडियो, मैरिज वीडियो। आप लोगों के साथ मैं जो है दो पार्ट ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, ये तीसरा पार्ट है, सो उसी को मैं कंटिन्यू कर रही हूँ। इससे पहले मैंने कन्यादान वाली वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की थी, उससे पहले जयमाल वाली वीडियो शेयर की थी और अभी यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ आगे की वीडियो। सो कन्यादान हो चुका है, उसके बाद यहाँ पर फेरे हो रहे हैं और फेरे हो रहे थे उस टाइम पंडित जी कुछ मंत्र वगैरह बोल रहे थे, सो आप लोग भी सुन लीजिए।
वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं।
तो बस जब फेरे होते हैं तब पंडित जी सात वचन सुनाते हैं, सात फेरों का अर्थ बताते हैं, साथ ही साथ कुछ मंत्र वगैरह बोलते हैं। तो बस पंडित जी वही मंत्र वगैरह बोल रहे थे, मैंने अभी आवाज़ म्यूट कर दी है। और जो शादी की वीडियो बनी थी, वीडियो रील बनी थी, तो उस क्लिप में सॉन्ग वगैरह डले हुए थे, तो मैंने जो है वो वाली क्लिप शेयर नहीं की। ये वाली जो वीडियो है मेरे देवर जी ने बनाई थी, उन्होंने अपने मोबाइल में ये वीडियो बनाई थी, तो मुझे ये क्लिप मिल गई, तो मैंने ये वाली डाल दी है, आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि इसमें थोड़ा आवाज़ थी, पंडित जी के मंत्र वगैरह थे, तो मैंने सोचा कि ये मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि इसमें मैं सॉन्ग वगैरह नहीं सुना सकती थी। तो बस यहाँ पर हम लोग फेरे ले रहे हैं। पहले जो है लड़की आगे होती है, उसके बाद फिर जो है ना यहाँ पर अब ये आगे हो जाएंगे, मैं पीछे हो जाऊंगी। तो सभी लोग जानते होंगे, ये चीज़ कोई बताने वाली नहीं है। तो बस इस तरह से जो है ना शादी हुई हमारी और मैं बहुत ज़्यादा नर्वस थी, आप देख सकते हैं काफ़ी जो है ना हर कोई नर्वस होता है अपनी शादी वाले दिन, क्योंकि ये जो मोमेंट होता है ना बहुत इमोशनल मोमेंट होता है। मन में बस यही चलता है कि अब जो है हमें सब कुछ छोड़कर जाना है, मीन्स अपने मम्मी पापा, घर परिवार, भाई बहन सबको छोड़कर हम लोग चले जाएंगे। तो ये सोचकर काफ़ी बुरा लगता है। और ये ना सिर्फ एक लड़की ही समझ सकती है जिसकी मैरिज होती है, वही जानती है कि कितना बुरा लगता है। तो बस यही सब बातें थी जो मैं शेयर कर रही थी आप लोगों के साथ, क्योंकि उस टाइम मेरे मन में यही चल रहा था।
फेरे कंप्लीट हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा भाई जो है हाथ में धान लेकर इस तरह से जो है ना राउंड लगा रहा है, इस साइड से और उस साइड से। इसको बोलते हैं धान बुबाई की रस्म, जो कि भाई ही करता है। तो यहाँ पर मैं इसके हाथ में धान देती जा रही हूँ और ये जो है उसमें थोड़ा सा जो है ना जल डालते जा रहे हैं और इस तरह से घूमते हुए ये वो रस्म कर रहा है। और इसके बदले जो है मेरे ससुराल वाले मेरे भाई को कपड़े वगैरह देंगे, गिफ्ट देंगे, जो वो लेकर आते हैं। और बस उसके बाद जो है ये रस्म पूरी हो जाएगी। सो किस किस के यहाँ ये रस्म होती है ज़रूर बताइएगा मुझे। हमारे यहाँ जिस तरह से जो भी रस्में रीति रिवाज शादी में होते हैं वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं मेरे भाई का फेस भी काफ़ी उतरा हुआ है बिकॉज़ उसने काफ़ी काम किया था। बहन की शादी में भाइयों की हालत ख़राब हो ही जाती है। मेरा तो एक ही भाई है, बाकी पापा भी जो है ना काफ़ी काम किए थे, लेकिन भाई पर काफ़ी लोड था, तो इसीलिए वो जो है इतना एंजॉय भी नहीं कर पाया था और बस लगा हुआ था। तो यहाँ पर जो है रस्म हो चुकी है और जो कपड़े वगैरह दिए जाते हैं भाई को वो दे दिए हैं। वो यहाँ पर हम दोनों के पैर छू रहा है, उसने जो है मुझे ये इयरिंग दी हैं और हम दोनों को पैसे दिए हैं। तो सारे जो रिलेटिव हैं, रिश्तेदार हैं, वो लड़के और लड़की के पैर पूजते हैं, जो भी उनको देना होता है खुशी से वो देते हैं। तो वो सब तो मैं ज़्यादा आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि क्लिप काफ़ी बड़ी हो जाएगी। तो बस ये सारी रस्में होने के बाद होगा सिंदूर दान और मंगलसूत्र पहनाने की रस्म। मंगलसूत्र और सिंदूर दान की रस्म हो चुकी है। हमारे यहाँ सिंदूर जो है सिक्के से भरा जाता है, किसी के यहाँ अंगूठी से भरा जाता है। और मैंने किसी किसी के यहाँ देखा है कि उनकी सिस्टर जो है ना वो पहले सिंदूर भरती हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ जो हस्बैंड है वही सिंदूर भरते हैं और सिक्के से भरा जाता है, डायरेक्ट नहीं लगाया जाता है। और उसके बाद यहाँ पर जो है बिछिए पहनाने की रस्म की जा रही है, जो कि कर रही हैं मेरी भाभी।
तो बस शादी जो है कंप्लीट हो चुकी है, सारी रस्में हो चुकी हैं और यहाँ पर सभी लोग बैठे हुए हैं, भैया हैं, पापा जी हैं और ये इनके फूफा जी हैं। तो सभी लोग जो है नाइट में बैठते ही हैं, जागते ही हैं। तो बस सर्दी का टाइम था, रजाई कंबल वगैरह डले हुए हैं, तो बस सभी लोग बैठे हुए हैं। और ये हैं सबसे छोटे वाले भैया, तो यही जो है वीडियो वगैरह बना रहे थे अपने फ़ोन से। और जो सेकंड नंबर के भैया हैं देवर जी, वो नहीं थे इस टाइम पर। और यहाँ पर बैठी हुई हैं मम्मी, भाभी वगैरह। तो ये लोग थोड़ा पीछे बैठे हुए थे, दूर बैठे हुए थे मंडप से, क्योंकि हमारे ऐसा बोलते हैं कि मम्मी जो है फेरे वगैरह नहीं देखती हैं लड़की के। और बस यहाँ पर मेरी सिस्टर है, जीजा जी हैं। तो बस सभी लोग बैठे हुए हैं और यहाँ पर मम्मी पापा जो है फिर से हमारे पैर पूज रहे हैं। कन्यादान किया था इन्होंने, अब फिर से जो है पैर पूज रहे हैं। यहाँ पर जो भी देना है वो मुझे दे रहे हैं। और यहाँ पर मेरी सिस्टर कलाई में बांध रही है ये धागा, कुछ होती हैं रस्में वही। और सभी लोगों ने भी पैर वगैरह पूज लिए हैं, जो भी सारे रिलेटिव हैं, मौसी, मामी, ताई वगैरह। और बस यहाँ पर अब जो है हम लोग जा रहे हैं अंदर, जो कुछ रस्म होती है वो करेंगे। उसके बाद हम लोग भगवान जी के दर्शन करेंगे। यहीं पर मंदिर बना हुआ था तो हम लोग वहाँ गए थे।
अभी टाइम हो चुका है मॉर्निंग का। यहाँ पर सभी लोग बैठे हुए हैं मंडप के नीचे। ये मेरे ताऊ जी हैं, मौसा जी हैं और ये भी ताऊ जी हैं। तो बस सभी लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। जो भी पूजा वगैरह होती है, रस्में वगैरह होती हैं, तो बस यहाँ पर वही हो रही हैं। और साथ ही साथ फिर जो है होगी विदाई। तो यहाँ पर ये बैठे हुए हैं पापा जी। तो बस ये भी इनके जो है चाचा जी हैं, भैया हैं, तो सभी लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो बस यहाँ पर जो भी रस्में रीति रिवाज हैं वो हो जाएंगे, उसके बाद होगी विदाई की तैयारी। तो यहाँ पर अभी मेरे मामा जी हैं और इनके मामा जी हैं। तो ये जो रस्म है इसको बोलते हैं कलश सौंपना। तो जो लड़की के मामा जी होते हैं वो लड़के के मामा जी को कलश सौंपते हैं। यहाँ पर मेरे मामा कलश लिए हुए हैं, वो जो है इनके मामा जी को दे देंगे। इसमें क्या है, खिचड़ी होती है और मीठा वगैरह भरा जाता है। तो ये रस्म हमारे यहाँ ज़रूर होती है। तो बस दोनों ने गले भी मिल लिया है और अब यहाँ पर मम्मी कर रही हैं सभी का टीका। सारे जो लड़के वाले हैं उनके भाई वगैरह, फ्रेंड वगैरह यहाँ पर खड़े होते हैं और ये इनके जीजा जी हैं, तो सभी का टीका होगा। मेरे जीजा जी भी खड़े हुए हैं और सभी को जो है फिर टॉवेल उड़ाई जाएंगी। तो मम्मी यहाँ पर सभी को टॉवेल उड़ा रही हैं। सबसे पहले दूल्हे को टॉवेल उड़ाई, उसके बाद उनके भाइयों को, और जो सब लोग खड़े हुए हैं तो सारे रिश्तेदार भी जो है मेरी नानी, मौसी, ताई जी, बुआ जी सभी जो है टीका करेंगी इन लोगों का और सबको टॉवेल उड़ाएंगी। तो बस ये जो रस्म है वो विदाई से पहले की जाती है। तो यहाँ पर मम्मी वही रस्म कर रही हैं और जिया जी भी जो है खड़े हुए हैं साथ में। और बस यहाँ पर सभी के पैर छू रही हैं पैसे देकर। तो सबसे पहले ये जो रस्म है लड़की की माँ करती है, उसके बाद जो भी रिलेटिव है, रिश्तेदार हैं, वो ये रस्म करते हैं। और ये जो है मॉर्निंग के टाइम ही होती है, विदाई से पहले। शादी के जो सारे प्रोग्राम हैं वो चार बजे तक ख़त्म हो गए थे। उसके बाद दो तीन घंटे सभी लोगों ने रेस्ट किया और बस फिर से जो है ना ये सब रस्में रीति रिवाज होने लगे हैं। और आप लोगों ने अगर इससे पहले वाले पार्ट नहीं देखे हैं, किस तरह से जो है जयमाल हुई थी, किस तरह से कन्यादान हुआ था, तो सारी रस्में मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं इससे पहले वाली वीडियो में, पार्ट वन और पार्ट टू में। सो आप लोग जाकर देख लीजिएगा जिसने भी नहीं देखा है। और अगर आप लोगों को मेरे ये शादी वाले वीडियो पसंद आ रहे हैं सो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इससे आगे आप लोगों को मिलेगा विदाई वाला वीडियो, सो वो देखना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि मैं आगे वाला पार्ट जल्दी से जल्दी आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। तो बस सभी लोगों ने ये रस्म कर ली है और यहाँ पर सबसे लास्ट में मम्मी इनको पिला रही हैं पानी। ये भी कोई रस्म होती है, कुछ बर्तन दिए जाते हैं लड़के के हाथ में। और बस अब आ चुका है विदाई का टाइम। सो इससे आगे वाले पार्ट में आप लोगों को पूरी विदाई की वीडियो देखने के लिए मिलेगी, जो कि हर लड़की के लिए काफ़ी इमोशनल मोमेंट होता है। सो इससे आगे वाली वीडियो देखने के लिए प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.